हर्याना की राजनिती से बड़े सियासी उलट फेर की खबर सामने आ रही है हर्याना के मुठ्यमंत्री मनुहर लाल खटर ने अपने पद से इस्तिफा दे दिया है उधर डिपी सीएम और जेजेपी के राश्टी महासचीव दुश्यन्थ चौटाला ने भी सरकारी गारियां लोटा दी है थबर है कि हर्याना में जेजेपी और बीजेपी का कटबंधन करीब करीब तूट गया है बश्गोशना होने का इंतिजार है राजनीतिक जानकारों का मानना है कि दुश्यन्थ चौटाला ने सुमवार को दिल्ली में बीजेपी के राश्टी अधर्ष जेपी नर्टा से मुलकात की थी लेकिन बात नहीं बनी जिसके बाद दुश्यन्थ चौटाला ने ग्रीह मंत्री अमीश शाह से मिलने का समय मागा है बताया जा रहा है कि जेजेपी के चार-पांच विधायक दुश्यन्थ चौटाला के साथ दिल्ली में मौजूद है जबकि चार-पांच विधायक चंडीगड में मौजूद है खबर है कि इसी बीच हर्याना राजवन में भी तैयारियां हो रही है हर्याना की राजनीति के जानकारों के मुताबिक CM खटर ने इस्तिफा दे दिया है इसके साथ पूरी कैबिनेट भी भंग हो गई है खटर ही मुख्टमंत्री होंगे या कोई और क्योंकि राजनितिक गल्यारों में खबर है कि CM के तौर पर खटर नहीं बलकि पार्टी किसी और को जिम्मेदारी दे सकती है हर्यना BJP के प्रदेश अध्यक्ष नायब सैनी को लेकर चर्चा है कि नए मंत्रि मंदल के तहर नायब सैनी को BJP मुख्टमंत्री बना सकती है जानकारों का मानना है कि खटर के प्रती अंटे अंट्रमेंसी को देखते हुए BJP बड़ा नेड़े ले सकती है लेकिन सवाल है कि आखिर BJP जेजेपी के बीच कट बनना क्यों टूटा इस पर जनकारों का मानना है कि दुश्यन चौटाला लोगसभा चुनाओं के लिए दो सीटों की मांग कर रहे थे लेकिन BJP दो सीट की बजा एक सीट देने के लिए तयार है उसमें भी जो सीट दुश्यन चौटाला मांग रहे हैं वो नहीं है आज लग रहे हैं घकम हो जाएगा रखनदन वो दो सीट साते दे लोग सभाईगी ना बीजे ज़े लोग टो अर एक भी कॉन सी लेव शिर्शा की देना चारे इंको वो कहते हमको ब्यानी इसाथ में इसाथ नहीं है तो इस पार्टी के आट जा ले लें जो जोग सकते हैं है अच्छा खट्ट भी बदल सकते हैं अच्छा अब जो इसा तो नहीं है ना कि बिदान सभा भंग करके लोग सभा के साथ ये लेक्शन करवाएंगे नहीं नहीं जब अगर बंगी करने हैं तो इस सो बदलने क्या जोड़ता है खबर है कि कि मिनिष्ट बदलेगा दो बंगें में हो लेगा नायब सेनी का नाम चल रहा है कि उसको बना सब्सक्राइब करें दरसल हर्याना में 90 विदान सभा की सीटें हैं इनमें 41 बीजेपी के पास 30 कंग्रेस के पास 10 जेजपी के पास एक इनेलों के पास एक हलोपा के पास और साथ नेरदली विधायक है पिलाहल बीजेपी जेजपी की गरबंदन की सरकार में बीजेपी की पास 41 जेजपी के पास 10 और एक नेरदली रणजीत 14 सरकार में हैं उदर बाकी नेरदली विधायकों का समर्तन भी बीजेपी के साथ गया है ऐसे में अगर जेजपी गरबंदन तोर देती है तो बीजेप के पास एक तालिस साथ निर्दली और एक हलोपा विधायक का समर्कन है इस इसाब्त भी बीजेपी के पास बहुमत के 46 आंकड़े से तीन ज्यादा सीते हैं इस अधार पर भी प्रदेश की राजनीती में बीजेपी ही सत्ता पर इस्थापित होगी लेकिं खटर का के साथ नमस्कार